Hello dear student, स्वागत करते हैं आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Success Zone Technical Classes. आप यहां पर fitter, turner, machinist, grinder, welder और इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से संबंधित सभी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। अभी आने वाला जो एग्जाम है UPSSSC TG2 और UPRVUNL, assistant boring technician, ISRO, DMRC आदि सभी जो एग्जाम आने वाले हैं, इन सभी एग्जाम की आप यहाँ पे तैयारी कर सकते हैं। और साथ में आप हर दिन ऑनलाइन एग्जाम भी दे सकते हैं, आप अपने घर बैठे ऑनलाइन एग्जाम दे सकते हैं जो कि अभी फ्री चल रहा है। तो आप फटाफट वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप वीडियो को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको आने वाले जितने भी वीडियोस हैं आपको जल्दी जल्दी प्राप्त हो सकें। हर दिन एक वीडियो प्रोवाइड कराई जाती है, तो बने रहिए। आज हम शुरुआत करते हैं UPRVUNL, UPSSSC, ISRO, DMRC, NFC series का तेरहवां क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आप चौदहवां क्वेश्चन पेपर देना चाहते हैं तो लिंक पर एक, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक प्रोवाइड कराई गई है जहां से आप इसका चौदहवां पेपर ऑनलाइन दे सकते हैं। शुरुआत करते हैं। क्वेश्चंस दिया हुआ है, ग्राइंडिंग करते समय प्रथम स्पार्क खाली स्थान से होना चाहिए। The first spark when grinding should be from, options हैं कार्य के दाएं सिरे की तरफ, to the right end of work, कार्य के बाएं सिरे की तरफ, कार्य के मध्य भाग में या फिर कार्य के ऊंचे भाग पे। तो आप स्टूडेंट देखेंगे जब भी आपने ग्राइंडिंग की होगी तो ये हमारा जैसे ग्राइंडिंग व्हील होता है और हम लोग किसी जॉब की ग्राइंडिंग करना चाहते हैं, सपोज that ये वाला हमारा जॉब है, इसकी हम लोग ग्राइंडिंग यहाँ से इतने हिस्सों को हम लोग क्या करना चाहते हैं, काट के अलग कर देना चाहते हैं। ये जो हमने मार्क किया हुआ है इस हिस्सों को हम यहाँ से काट के अलग कर देना चाहते हैं। तो सबसे पहले आपका कौन सा हिस्सा ग्राइंडिंग व्हील के ग्राइंडिंग व्हील में आपका टच होगा, तो सबसे पहले आपका सबसे ऊंचा वाला जब भाग होगा, सबसे ज्यादा सबसे पहले आपका वो वाला भाग क्या होगा, ग्राइंडिंग व्हील में आपका टच होगा, जिसके कारण से सबसे प्रथम स्पार्क कहाँ से होगा, कार्य के ऊंचे स्थान से। तो यहां से हमारा जो आंसर आ जाता है वो हो जाता है हमारा कार्य के ऊंचे स्थान पर सबसे प्रथम स्पार्क होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, डायल गेज कार्य सिद्धांत आधारित होता है, is the dial gauge working principle based. तो डायल गेज जो होता है हमारा मुख्य रूप से डायल टेस्ट इंडिकेटर जिसको आप बोलते हैं, डायल टेस्ट इंडिकेटर का जो मुख्य कार्य होता है वो किसके माध्यम से होता है, आपका जो रेक एंड पिनियन होती है, रेक एंड पिनियन, क्योंकि जो जो कि आपका डायल टेस्ट इंडिकेटर का जो आपका स्टेम होता है, ये स्टेम वाला हिस्सा होता है, इस स्टेम के ऊपरी हिस्से में आपका रेक कटा हुआ होता है और उस रेक के साथ पे आपके काफी सारे गियर्स, कुल तीन गियर लगे हुए होते हैं। यहाँ पे तीन गियर मतलब दो गियर लगा होता है और एक पिनियन लगे हुए होते हैं। तो आपका जो डायल गेज होता है वो मुख्य रूप से किसके सिद्धांत पे कार्य करेगा, आपका रेक एंड पिनियन पे। और जो डायल गेज होता है अर्थात जो डायल टेस्ट इंडिकेटर होता है उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, जो सतह होती है आपकी, जो सरफेस होती है, सरफेस आपकी सरफेस पे कोई हाई स्पॉट या कोई लो स्पॉट तो नहीं है, या सतह की जो समतलता है उसको चेक करने के लिए मुख्य रूप से किसका प्रयोग करते हैं हम लोग, डायल गेज का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, कौन यंत्रावली रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में कन्वर्ट करती है, which mechanism convert rotary motion in a linear motion varies. Options हैं क्रैंक और स्लॉटेड मैकेनिज्म, Worm and worm wheel mechanism, bevel gear mechanism and all of these. तो आपने देखा होगा कि जो आपकी ड्रिलिंग मशीन की जो वर्किंग टेबल होती है, वर्किंग टेबल आपकी ये जो कॉलम होता है ड्रिलिंग मशीन का, इस कॉलम पे आपकी वर्किंग टेबल यहाँ पे लगाई जाती है। जबकि ड्रिलिंग मशीन के पूरे कॉलम में हम लोग वर्किंग टेबल को ऊपर से नीचे क्या कर सकते हैं, चला सकते हैं। किस माध्यम से चला सकते हैं? आपका जो ड्रिलिंग मशीन होता है, ड्रिलिंग मशीन के कॉलम पर रेक कटे हुए होते हैं और इस वर्किंग टेबल के साथ आपका एक पिनियन अटैच होता है। अर्थात आपके जो रेक होते हैं, आप देखेंगे यहाँ पे ये आपके रेक होते हैं, इस टाइप से आपके रोक रेक होते हैं और एक पिनियन होता है जो कि एक छोटी सी गरारी होती है। इसको जब हम लोग घुमाते हैं तो ये आपका रोटरी मोशन लीनियर मोशन में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ से हमारा आंसर निकल करके आता है कि जो आपका यहाँ से, अच्छा यहाँ से रेक एंड पिनियन तो आपका ऑप्शन दिया नहीं है। अब यहाँ पे अपन लोग देख लेते हैं कि क्रैंक और स्लॉटेड मैकेनिज्म क्या होता है। तो यहाँ से हम बताते हैं आपको, यहाँ से अपन को क्रैंक एंड स्लॉटेड मैकेनिज्म क्या होता है। Crank, crank and slotted mechanism आपका एक बुल गियर होता है। ये आपके Shaper machine की जो वर्किंग टेबल होती है, Shaper machine का जो रैम होता है, उसके रैम को क्रैंक एंड स्लॉटेड मैकेनिज्म के माध्यम से ही हम लोग क्या करते हैं, आगे पीछे मूव करते हैं। इसके लिए होता क्या है कि एक आपका बुल गियर होता है, इस टाइप से एक बुल गियर होता है। इस बुल गियर में एक आपका ये क्रैंक लगा हुआ होता है, इसे हम लोग क्रैंक बोलते हैं। एक छोटा सा पैग होता है जो कि बाहर की तरफ निकला हुआ होता है। इस क्रैंक से हम लोग एक slotted rocker arm है, स्लॉटेड रॉकर आर्म ऊपर की ओर लेकर जाते हैं। इस तरह से हमारा एक स्लॉटेड रॉकर आर्म होता है, ये हमारा एक स्लॉटेड रॉकर आर्म है। ये स्लॉटेड रॉकर आर्म पूरा इस व्हील पर क्या होता है, मैकेनि-, मूव होता है। अर्थात आपका ये जो रोटरी मोशन होता है, कंटिन्यूस रोटरी मोशन होता है, तो आपकी ये जो क्रैंक होती है, क्रैंक भी आपकी रोटरी मोशन में आती है और यहाँ पे स्लॉट कटे होने के कारण ये, इस वाले हिस्से को क्या करती है, ऑसिलेटिंग मोशन में मूव करती है। ऑसिलेटिंग मोशन का मतलब होता है घड़ी का पेंडुलम जो होता है वो आपका ऑसिलेटिंग मोशन कहलाता है। यहाँ से एक लिंक के माध्यम से जो हमारा ये रैम होता है, Shaper machine का ये जो रैम होता है, Shaper machine के रैम में एक लिंक के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, इसको अटैच करते हैं। ये लिंक कहलाती है, इसको छोटी सी क्या बोलते हैं, ये, ये आपकी लिंक कहलाती है। इसको जब हम अटैच करते हैं तो आपका ये जो रोटरी मोशन, जो ये रोटरी मोशन हो रही है, रोटरी मोशन यहाँ जाकर कौन सी मोशन में कन्वर्ट हो जाती है, लीनियर मोशन में कन्वर्ट हो जाती है। तो इसके लिए भी अलग, अलग से एक वीडियो बना दूँगा। तो यहाँ से हमारा जो आंसर निकल कर आ जाता है वो हो जाता है crank and slotted mechanism rotary motion को लीनियर मोशन में कन्वर्ट करता है। Worm and worm wheel mechanism क्या होता है, तो इसको मैंने आपको काफी पहले वीडियो में दिखा चुका है कि जो worm and worm wheel mechanism होता है उसका जो मुख्य उद्देश्य होता है वो आपका काफी ज्यादा स्पीड को वर्टिकली ड्राइव करना है, लेकिन स्पीड को रिड्यूसिंग में, मतलब आपका जो वर्म होता है, आपका जो वर्म होता है काफी ज्यादा स्पीड में घूमता है और स्पीड में घूमने के कारण उसकी जो पावर होती है, ये जो आपका वर्म लगा हुआ होता है, ये वर्म है आपका, इसकी पावर को ये रोटरी मोशन में काफी ज्यादा स्पीड मात्रा में घूमता है। इसकी पावर को हम लोग किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, वर्म व्हील में कन्वर्ट कर देते हैं जस्ट वर्टिकल, और स्पीड यहाँ पे काफी ज्यादा रिड्यूस हो जाती है। या कहा भी जाता है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि नेगेटिव ड्राइव वाली थ्रेड कौन सी है, तो नेगेटिव ड्राइव वाली थ्रेड होती है आपकी worm thread. Bevel gear mechanism क्या होता है, जब किसी, अ, दो शाफ्ट हैं किसी एंगल पे, किसी कोण पे अगर आपको पावर को ट्रांसमिट करना होता है तो वहां पे हम लोग बेवल गियर का प्रयोग करते हैं। इस टाइप से हमारा बेवल गियर होता है। हमारा यहाँ से आंसर निकल कर आ जाता है क्रैंक एंड स्लॉटेड मैकेनिज्म। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है रूट सर्कल से ऊपर क्लियरेंस तक की ऊंचाई पर वृत्त खींचा जाए तो उसे कहते हैं। तो आपको रूट सर्कल क्या होना चाहिए, मैं आपको बना रहा हूं, पहले आप ऑप्शन देख लेते हैं कि if the circle is drawn at the height up to clearance above the root circle it is called tip circle, clearance circle, pitch circle या फिर, अ, बेस सर्कल। तो देखेंगे सारों, चारों सर्कल में बता, बनाता हूं आपके लिए। सबसे पहले मैं बनाता हूं आपके लिए पिच सर्कल। पिच सर्कल अर्थात गियर के दांतों में जो मुख्य हिस्सा होता है, अर्थात जहां से पूरे गियर का सिस्टम चालू होता है वो पिच सर्कल ही होता है। पिच सर्कल के पश्चात ये आपका पिच सर्कल इस टाइप से आपका पिच सर्कल चलता है जो कि सेंटर में होता है। इसके ऊपर का सर्कल आपका टिप सर्कल कहलाता है, अर्थात टूथ का जो सर्कल होता है सबसे ऊपर वाला हिस्सा, उसे हम लोग टिप सर्कल या एडेंडम सर्कल या फिर मेजर सर्कल भी बोलते हैं। इसके जस्ट नीचे जितनी बराबरी में ये कटा हुआ है, यहां से हमारा एक बेस सर्कल चलता है, इसको हम लोग बेस सर्कल बोलते हैं, जहां से गियर के, अ, प्रोफाइल जो होती है, गियर की प्रोफाइल यहां से काटना स्टार्ट की जाती है। और बेस सर्कल से जस्ट नीचे आपका रूट सर्कल होता है, ये हमारा रूट सर्कल है जिसे हम लोग क्लियरेंस का नाम दे रहे हैं। ये जो देख रहे हैं आप, रूट सर्कल से जो बेस सर्कल है इसके बीच की दूरी को क्लियरेंस का नाम दिया जाता है। ये जो आप देख रहे हैं इसे हम लोग किसका नाम देते हैं, क्लियरेंस। जो हमारा क्वेश्चन पूछा गया है कि रूट सर्कल से ऊपर, ये रूट सर्कल है, इस रूट सर्कल से ऊपर, ये रूट सर्कल के ऊपर वाला जो, अ, हम लोग ने वृत्त खींचा है, इसे हम लोग ने क्या नाम दिया है, तो इसे हम लोगों ने नाम दिया है बेस सर्कल। क्या नाम देंगे इसे हम लोग, बेस सर्कल। तो हमारा यहाँ से आंसर जो है निकल करके आ जाता है, यहाँ से हमारा आंसर निकल कर आ जाता है बेस सर्कल, यहाँ से आंसर हमारा निकल कर आ जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है आपसे नेक्स्ट, हाई स्पीड स्टील के टूल प्रयोग किए जाते हैं। High speed steel tool are use, क्यों यूज किए जाते हैं? कार्बाइड टूल की स्पीड के समान, कार्बाइड टूल की स्पीड से अधिक स्पीड के लिए, हाई कार्बन स्टील टूल से अधिक स्पीड के लिए, या फिर हाई कार्बन स्टील से कम स्पीड के लिए। तो आपने इसको भी मैंने आपको पहले क्लियर किया हुआ है कि जो हमारा हाई स्पीड स्टील होता है, हमेशा जो हाई कार्बन स्टील से होता है उससे कहीं ज्यादा स्पीड में और कहीं ज्यादा तापमान में प्रयोग किया जाता है। तो यहां से हमारा आंसर निकल करके आ जाता है ओनली हाई कार्बन स्टील, या यूं कह सकते हैं कि जो हाई स्पीड स्टील की टूल होते हैं हाई कार्बन स्टील की तुलना में दो गुना अधिक गति और लगभग तीन गुना अधिक तापमान पे प्रयोग किए जाते हैं। रेड हार्डनेस की अगर हम लोग बात करें तो हाई कार्बन स्टील की रेड हार्डनेस लगभग ढाई सौ के आसपास होती है, जबकि हाई स्पीड स्टील टूल की रेड हार्डनेस छह सौ डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होती है। रेड हार्डनेस क्या होती है? किसी कटिंग टूल का वह तापमान जिस तापमान तक उसे ऑपरेट किया जा सके वह राइट हार्डनेस कहलाती है। तो यहाँ से हमारा आंसर क्लियर हो जाता है हाई कार्बन स्टील टूल से अधिक स्पीड पर। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, सेंटरलेस ग्राइंडिंग में प्रयुक्त होने वाला कंट्रोल व्हील का निर्माण किस बॉन्ड से किया जाता है? Why which bond is the control wheel used in centerless grinding? Options हैं विट्रीफाइड बॉन्ड, रेजोनाइट बॉन्ड, रेजोनाइट या बैकलाइट बॉन्ड, क्योंकि रेजोनाइट बॉन्ड को ही बैकलाइट बॉन्ड के नाम से जाना जाता है, रबराइज्ड सिंथेटिक बॉन्ड या फिर सेलक एम्ब्री बॉन्ड। तो यहाँ आपका जो सेंटरलेस ग्राइंडिंग होती है, सेंटरलेस सेंटरलेस ग्राइंडिंग में ये आपका जो ग्राइंडिंग व्हील होता है इसे हम लोग कंट्रोल व्हील बोलते हैं, और कंट्रोल व्हील के जस्ट सामने आपका होता है रेगुलेटिंग व्हील। तो मैंने इसको कई बार क्लियर किया हुआ है, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है कि जो आपका ग्राइंडिंग व्हील होता है, जो आपका रेगुलेटिंग व्हील होता है, इसको हम लोग रेगुलेटिंग व्हील बोलते हैं। इन दोनों इन दोनों की जो घूमने की दिशा है वो क्या होती है, सेम होती है। इसके बीच में आपका वर्क होता है जो कि इन दोनों की दिशा के विपरीत दिशा में घूमता है। यहाँ से एक सपोर्ट दिया जाता है ताकि वर्क आपका नीचे की ओर ना हो सके। तो आपका जो ये ग्राइंडिंग व्हील है या जो आपका जो कंट्रोल व्हील है वो किसका बनाया जाता है, ये बनाया जाता है रबराइज्ड सिंथेटिक बॉन्ड का। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, स्निप का कटिंग एज निम्न में से कितने डिग्री कोण में ग्राइंड किया जाता है? How many of the following angles of cutting edges of snip grind into? Option है 81 डिग्री, 87 डिग्री, ऑल ऑफ एबव या फिर 60 डिग्री। काफी सारे लोगों को इसमें डाउट है कि स्निप और शेयर दोनों में काफी ज्यादा डाउट हो जाता है क्योंकि स्नैप और शेयर दोनों के एंगल लगभग एक समान ही आपको समझ में आते हैं। तो सबसे पहले मैं स्नैप और शेयर दोनों के बारे में बता देता हूँ। जो हमारा स्नैप होता है लगभग तीन एम एम मोटी प्लेटों की क्या करता है, कटाई करता है। लगभग तीन एम एम मोटी की प्लेटों जो सीटें होती हैं, जो पतली पतली सीटें होती हैं, उनकी कटाई के लिए हम लोग स्नैप का प्रयोग करते हैं। और तीन से लगभग छह एम एम के आसपास तक की जो सीटें होती हैं, तीन से छह एम एम के आसपास की जो मोटाई की सीटें होती हैं, या यूं कहें कि टेन एस डब्ल्यू जी के आसपास की जो सीटें होती हैं उसके लिए हम लोग शेयर का प्रयोग करते हैं। देखने में दोनों लगभग समान होते हैं, बस दोनों की कार्यक्षमता अलग होती है। तो इनके जो कटिंग एजेस जो ग्राइंड किए जाते हैं, स्निप का 81 डिग्री पे ग्राइंड किया जाता है और जो हमारा शेयर होता है, शेयर का 87 डिग्री पे ग्राइंड किया जाता है। शेयर के लिए कितना होता है आपका 87 डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, इंपैक्ट परीक्षण किसे ज्ञात करने में प्रयुक्त किया जाता है? What is the impact test use to determine? Options हैं कठोरता हार्डनेस, तन्यता टेंसाइल, चीमड़पन टफनेस या फिर भंगुरता ब्रिटलनेस। तो हम यहाँ से आपको बता दें कि जो टेंसाइल परीक्षण होता है, टेम्पाइल जो आपका इंपैक्ट टेस्ट होता है मुख्य रूप से आपका टफनेस परीक्षण करने के लिए किया जाता है। किसके लिए होता है? टफनेस अर्थात चीमड़पन परीक्षण के लिए किया जाता है। तो किसी धातु की टफनेस कितनी है उसके लिए इंपैक्ट टेस्ट आपके दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका आई जोड़ टेस्ट होता है, एक होता है आपका चार पी टेस्ट होता है।
एक होता है आपका चार पी। तो ये दो आपकी प्रोसेस होते हैं। ISRO में क्वेश्चन पूछा जा चुका था कि आईजो और चार पी जो टेस्ट होते हैं वो किससे संबंधित होते हैं। तो आईजोड़ और चार पी टेस्ट मुख्य रूप से आपके इंपैक्ट परीक्षण या फिर चीवड़पन या फिर टफनेस परीक्षण से संबंधित होते हैं। अब ये दोनों होते क्या हैं कि जब नमूना परीक्षण होता है, जो ये नमूना परीक्षण है, इस टाइप का एक नमूना परीक्षण है जिसको बीच में एक नॉच बना देते हैं और इसको अपन लोग एक बेस पे रखते हैं, ऊपर से हैमरिंग करते हैं, इसके ऊपरी सिरे से हैमरिंग करते हैं। तो जिस जितने फोर्स पर ये टूट जाए या बेंड हो जाए तो वहां तक जो आखिरी इसका जो फोर्स रहेगा वो आपका टफनेस का पॉइंट हो जाएगा कि उतनी इसकी टफनेस उतनी होती है। तो ये हमारा आई जोड़ कहलाता है, आई के समान रखते हैं इसलिए आई जोड़ हो जाता है। चार पी टेस्ट कौन सा होता है? चार पी टेस्ट के लिए नमूना परीक्षण को हम लोग बेस सर्कल पे एकदम हॉरिजॉन्टल रखते हैं। ये हॉरिजॉन्टल हो जाएगा आपका चार पी टेस्ट। दोनों तरफ एक बेस रखते हैं और ऊपर से हम लोग क्या करते हैं, हैमरिंग करते हैं। ऊपर से हैमरिंग करने के दौरान जितने फोर्स पे, जितने फोर्स पर ये बेंड हो जाए या फिर ये टूट जाए, तो जो आखिरी बेंड होगा, जहां तक मारने पर या जहां तक दबाव लगाने पर ये बेंड नहीं होगा, वो इसकी टफनेस हो जाएगी। तो यहां से हमारा आंसर क्लियर हो जाता है। इंपैक्ट परीक्षण मुख्य रूप से टफनेस ज्ञात करने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन दिया हुआ है, दोहरे असमान कोण कटर का प्रयोग खालिस्तान की मशीनिंग कार्य हेतु किया जाता है। Double angle cutters are used for machining work of drill and trepanning cutters, reamers and flute, tape flutes, drills and reamers, tape and trepanning cutter. तो यहां से, यहां से आप जो कटर देख रहे हैं, ये कटर आपका डबल एंगल कटर कहलाता है। इसका जो प्रयोग किया जाता है, इसका जो मुख्यतः प्रयोग किया जाता है, ये आपके रीमर व टेप फ्लूट जो होते हैं, रीमर व टेप फ्लूट को बनाने के दौरान जो कटिंग करते हैं, इसके लिए हम लोग डबल अनइवन एंगल कटर का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, शेपर पर विटवर्थ मैकेनिज्म के कारण, due to Whitworth mechanism on shaper, shaper का कटिंग स्ट्रोक रिटर्न स्ट्रोक से धीरे चलता है, शेपर का कटिंग स्ट्रोक रिटर्न स्ट्रोक से तेज चलता है, रिटर्न स्ट्रोक कटिंग स्ट्रोक से धीरे चलता है और दोनों स्ट्रोक बराबर चलते हैं। तो इसके लिए मैंने आज एक वीडियो बनाई हुई है, वीडियो की लिंक आपको मैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करवा दे रहा हूं, जहां से आपको शेपर का जो मैकेनिज्म है आपका कि कौन सा स्ट्रोक कब फास्ट चलता है, कौन सा स्ट्रोक स्लो चलता है, उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई हुई है। वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड हो जाएगी। फिलहाल मैं यहाँ से आपको समझाता हूँ कि जो हमारा शेपर का जो विटवर्थ मैकेनिज्म होता है, विटवर्थ मैकेनिज्म एक प्रकार का लिंक और एक प्रकार का आपका क्रैंक एंड स्लॉटेड मैकेनिज्म से संबंधित ही होता है। ये विटवर्थ मैकेनिज्म भी आपको मैं एक दिन पूरी वीडियो बना के समझाऊंगा, यहाँ पे तो पॉसिबल नहीं है। फिलहाल चाहे आप विटवर्थ मैकेनिज्म प्रयोग करें, चाहे आप हाइड्रोलिक मैकेनिज्म प्रयोग करें, चाहे आप क्रैंक एंड स्लॉटेड मैकेनिज्म प्रयोग करें, हमेशा शेपर का जो कटिंग स्ट्रोक रहेगा वो रिटर्न स्ट्रोक से कैसा चलेगा, धीमे ही चलेगा। क्यों? क्योंकि जो रीमर का, जो आपका जो शेपर होता है, शेपर का जो रैम होता है, रैम के कटिंग स्ट्रोक और रिटर्न स्ट्रोक का जो अनुपात होता है वो तीन अनुपात दो होता है। अर्थात ये तीन मिनट अगर ये रैम कटिंग स्ट्रोक में टाइम लेता है तो दो मिनट आपका रिटर्न स्ट्रोक में टाइम लेगा। तो ये रिटर्न स्ट्रोक में तेजी से आता है जबकि कटिंग करते हुए धीमी गति से जाता है। तो यहाँ से हमारा आंसर क्लियर हो जाता है आपका क्या, शेपर का कटिंग स्ट्रोक रिटर्न स्ट्रोक से धीरे चलता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शेपर की कटिंग स्पीड को बोलते हैं, shapers cutting speed is called ram की स्ट्रोक लेंथ, सरफेस स्पीड, एक चक्कर में टूल को दी गई फीड या फिर वर्टिकल फीड। तो चाहे किसी भी कटिंग स्पीड की बात की जाए, कटिंग स्पीड को हम लोग सरफेस स्पीड या फिर स्फेरिकल स्पीड के नाम से भी जानते हैं। तो यहां से मैं आपको शेपर की कटिंग स्ट्रोक का एक, कटिंग स्पीड का एक फार्मूला बता दूं। शेपर की कटिंग स्पीड के लिए आप देखेंगे यहाँ पे लिखा होगा length of the cutting stroke, time required for cutting stroke, cutting stroke और कटिंग स्पीड। तो कटिंग स्पीड हो जाएगी आपकी V बराबर N into L one plus M upon thousand metre प्रति मिनट, जहां पर एल लेंथ ऑफ स्ट्रोक हो जाएगा, N number of stroke per minute हो जाएगा और एम हो जाएगा ratio between return stroke and cutting stroke. तो ये हो जाएगा आपका return stroke and cutting stroke का अनुपात हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो ये चीज आपका यहाँ से आप वीडियो को पॉज करके इसको नोट जरूर, यहाँ से हमारा आंसर क्लियर हो जाता है सरफेस स्पीड। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है strain is defined as the ratio of, विकृति को, विकृति को अनुपात के रूप में परिभाषित किया गया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जैसे लिखा हुआ है change in volume the original volume, मूल आयतन से अन्य आयतन में बदल जाना, चेंज इन लेंथ और ओरिजिनल लेंथ, मूल लंबाई से अन्य लंबाई में बदल जाना, change in cross sectional area to original cross sectional area, मूल अनुप्रस्थ क्षेत्रफल से अन्य अनुप्रस्थ क्षेत्रफल में बदल जाना, any one of the above, इनमें से कोई भी एक। तो जो हमारी स्ट्रेन होती है अर्थात जो विकृति होती है, तो जब कोई पार्ट होता है, सपोज that आपका ये कोई पार्ट है, जब किसी पार्ट में आपकी विकृति होगी तो वो विकृति किस किस फॉर्म में होगी। अगर मान के चलो ये विकृत हो जाए, इस टाइप से आपकी विकृत हो जाए ये, तो ये विकृति कहाँ कहाँ होगी, इसकी लंबाई में भी विकृति होगी, इसके आयतन में भी विकृति होगी और इसके क्षेत्रफल में भी विकृति होगी। तो यहाँ से हमारा जो आंसर आता है निकलकर वो क्या हो जाएगा कि जो विकृति होती है वो इनमें से कोई भी एक हो सकती है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, कौन से औजार के प्रयोग से तार को काटा और मोड़ा जाता है। तो यहां से हमारे ऑप्शंस हैं प्लायर, रेंच, स्क्रू ड्राइवर या फिर हैमर। तो जो हमारा जो तार होता है, चाहे वो पतला तार हो चाहे थोड़ा सा मोटा धातु का तार हो, उसके लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, प्लायर का प्रयोग करते हैं। आपका जो प्लायर होता है, प्लायर का जो मुख्य प्रयोग किया जाता है वो मुख्य प्रयोग क्या क्या है? प्लायर का जो मुख्य प्रयोग होता है वो तार को पकड़कर काटने के लिए, किसी राउंड ग्रिप को पकड़ने के लिए, किसी फ्लैट सीट को पकड़ने के लिए, तो काफी सारे यूजेस होते हैं आपके प्लायर के जो कि बनाया जाता है। कास्ट स्टील का आपका प्लायर बनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है सिरामिक इंसर्ट खालिस्तान धातुओं के संयोजन से प्राप्त होता है। ऑप्शंस हैं कोबाल्ट, टंगस्टन व टेंटालम, टंगस्टन, क्रोमियम व वैनेडियम, एल्यूमिनियम, सिलिकॉन या मैग्नीशियम, कार्बन, कोबाल्ट या फिर टंगस्टन। यहां से हमारा जो आंसर है, आंसर निकल कर क्या आ जाता है यहां से हमारा जो आपका सिरामिक इंसर्ट होता है वो मुख्य रूप से आपका किसका बनाया जाता है, एल्यूमिनियम, सिलिकॉन या फिर मैग्नीशियम। तो जो हमारे सिरामिक के जो टूल होते हैं, सिरामिक के टूल मुख्य रूप से एल्यूमिनियम ऑक्साइड पाउडर के बनाए जाते हैं और बनाने के लिए जो प्रोसेस प्रयोग की जाती है उसे हम लोग बोलते हैं सिंटरिंग मेथड। किस मेथड से बनाए जाते हैं? सिंटरिंग मेथड से हमारे सिरामिक के जो इंसर्ट होते हैं, सिरामिक के जो टूल होते हैं वो आपके सिंटरिंग मेथड से बनाए जाते हैं, जो कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड पाउडर से बनाए जाते हैं। सिरामिक के जो टूल होते हैं वो हाई स्पीड स्टील की तुलना में 3 गुना अधिक कठोर होते हैं, जबकि हाई स्पीड स्टील की जो गति होती है उसके तुलना में 40 गुना अधिक गति पर क्या करते हैं, कार्य करते हैं, और कार्बाइड की तुलना में 4 गुना अधिक गति पर कार्य करते हैं। तो आपका जो सिरामिक का टूल होता है काफी ज्यादा भंगुर होता है और इसके लिए किसी भी प्रकार की कूलेंट की आवश्यकता नहीं होती है। यहाँ से जो हमारा ऑप्शन दिया हुआ है टंगस्टन, क्रोमियम व वेनेडियम, यहाँ पे अठारह चार एक का अगर हम लोग अनुपात बना देते हैं, 18% टंगस्टन, 4% क्रोमियम और 1% वेनेडियम, तो ये हमारा हाई स्पीड स्टील कहलाता है। क्या कहलाता है? High speed steel. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, लेथ मशीन में क्रॉस स्लाइड तथा टॉप स्लाइड में बैकलेस एडजस्टमेंट करने के लिए खालिस्तान की व्यवस्था रहती है। The lathe machine has a system of backlash adjustment for cross slide and top slide. Options हैं T bolt, taper jig, slotted ring nut या फिर कैरेज। तो मैं आपको सबसे पहले बैकलेस क्या होती है और स्लैकनेस क्या होती है, दोनों चीजें समझा देता हूं। तो जो बैकलेस होती है तो होता क्या है कि जब हम क्रॉस स्लाइड को या फिर जो टॉप स्लाइड होती है, क्रॉस स्लाइड या फिर टॉप स्लाइड को जब हम लोग मूव करते हैं तो मूव करने के दौरान आसानी से वो चली जाती है, लेकिन जब हम लोग उसको रिटर्न घुमाते हैं, हैंडल को रिटर्न घुमाकर उसको वापस लाना चाहते हैं, तो एक, एक बार घूमने पर या दो बार हैंडल के घूमने पर भी आपकी जो क्रॉस स्लाइड है, जो आपकी टॉप स्लाइड है, वो वापस की ओर नहीं आ पाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं बैकलेस एरर। तो इसके लिए जो बैकलेस एरर होती है वो मुख्य रूप से क्यों होती है, क्योंकि जो थ्रेड होती है वो थ्रेड घिस जाती है आपकी जो स्पिंडल की, अर्थात जो आपका स्पिंडल लगाया गया है क्रॉस स्लाइड में, या फिर जो आपका, अ, जो टॉप स्लाइड है, टॉप स्लाइड में जो स्पिंडल लगाया गया है, जो स्क्रू रॉड लगाई गई है, उसकी जो थ्रेड होती है वो थ्रेड आपकी घिस जाती है, या फिर उसके साथ जो स्लॉटेड रिंग नट लगा हुआ है उसकी थ्रेड क्या हो जाती है, थोड़ी बहुत घिस जाती है। तो हम लोग को जो एरर प्राप्त होती है वो कौन सी एरर प्राप्त होती है, बैकलेस एरर प्राप्त होती है। इसके लिए जो slotted ring, अ, स्लॉटेड रिंग नट होता है, स्लॉटेड रिंग नट को क्या कर दिया जाता है, थोड़ा सा टाइट कर दिया जाता है, ताकि जो बैकलेस एरर है वो क्या हो जाती है, थोड़ी कुछ हद तक उसको हम लोग क्या करते हैं, दूर कर लेते हैं। स्लैकनेस क्या होती है, तो स्लैकनेस के लिए आपने देखा होगा जो हमारी टॉप स्लाइड होती है और चाहे हमारी क्रॉस स्लाइड ही क्यों ना हो, दोनों ही हमारी जो स्लाइड होती है वो एक जो हमारा, अ, डॉफ्टल फिटिंग होती है, डॉफ्टल फिटिंग के माध्यम से क्या किया जाता है, दोनों को फिट किया जाता है। अब डॉफ्टल फिटिंग में फिट करने के पश्चात क्या होता है, कंटिन्यूस जब हम लोग इस चीज को मूव करते जाते हैं, लगातार इसमें मूविंग रहती है, तो मूविंग होने के कारण पार्ट घिसते हैं। पार्ट घिसने के कारण क्या होता है, ये पार्ट में हल्का हल्का सा स्लैकनेस अर्थात ढीलापन आने लगता है, पार्ट लूज होने लगते हैं। तो यहाँ पर पार्ट लूज होने से इनकी जो एक्यूरेसी है वो क्या होती है, प्रभावित होती है। इनकी एक्यूरेसी को जो प्रभावित होती है तो उसको बचाने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, टेपर जिप। और टेपर जिप को एकदम साइड में केवल एक कॉर्नर पर लगाया जाता है जो कि ब्रास की बनी होती है।
और इसको टाइट करने के लिए इसके साइड से एलन स्क्रू यहाँ पे लगे हुए होते हैं, स्लाइड के साइड में एलन स्क्रू लगे हुए होते हैं, तो इनको टाइट करके हम लोग क्या करते हैं, टेपर जिप को एकदम एडजस्ट कर लेते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, बैकलैश को दूर करने के लिए एडजस्ट, बैकलैश एडजस्टमेंट करने के लिए स्लॉटेड रिंग नट होता है, जबकि जो स्लैकनेस एरर होती है, स्लैकनेस एरर के लिए हमारी कौन सी होती है, टेपर जिब होती है। स्लैकनेस एरर के लिए टेपर जिब। तो यहाँ से हमारा आंसर क्लियर हो जाता है स्लॉटेड रिंग नट। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ से आ, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक बल्ब में भरी जाने वाली गैस है, is the gas filled in the electric bulb. Option है नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर ऑक्सीजन। तो हमारे जो इलेक्ट्रिकल बल्ब होते हैं, इलेक्ट्रिकल बल्ब में मुख्य रूप से हमारी क्या भरी होती है, नाइट्रोजन गैस भरी होती है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, क्विक रिटर्न मैकेनिज्म का मुख्य उद्देश्य क्या होता है। और the main purpose of the quick return mechanism, cutting stroke की गति को कम करना, reduce cutting stroke speed, job को जल्दी सेट करना, quick set up job, job पर अच्छी फिनिश प्राप्त करना, get a good job investment, machining के समय रिटर्न स्ट्रोक के आइडल टाइम को कम करना, idle time for return stroke when machining to reduce. तो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म क्या होता है? क्विक रिटर्न मैकेनिज्म का मतलब होता है जो हमारा कटिंग टूल होता है, इस टाइप का एक हमारा कटिंग टूल होता है, ये कटिंग टूल हमारे जो Shaper machine होती है, Shaper machine के रैम पे लगाया जाता है। तो ये कटिंग टूल ये किसी जॉब पे जब ये कटिंग कर रहा होता है तो जाने के टाइम पे धीमे से जाना और तेजी से वापस आना, फिर से धीरे से जाना और तेजी से क्या होना, वापस आना। मतलब जो तेजी से वापस आना मतलब क्या होना है, क्विक रिटर्न है। रिटर्न करने का मतलब होता है तेजी से रिटर्न करना, उसे हम लोग बोलते हैं क्विक रिटर्न मैकेनिज्म। तो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म का जो मुख्य उद्देश्य होता है यहाँ से हमारा वो हो जाता है कि जो मशीनिंग के समय रिटर्न स्ट्रोक का जो आइडल टाइम होता है उसको क्या कर देते हैं हम लोग, आ, कम कर देते हैं। तो यहाँ से हमारा आंसर क्लियर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, एक माइक्रोमीटर के थिम्बल को दो चक्कर लगाने पर एक मिलीमीटर आगे बढ़ता है, उस थिम्बल पर 25 निशान है, माइक्रोमीटर का अल्पतमांक होगा। After two rounds of the thimble of a micrometer it moves 1 millimeter, there is 25 mark on the thimble. On the thimble, what will the uh, minimum number of micrometers? Answers हैं, ऑप्शंस हैं 0.002 mm, 0.01 mm, 0.02 mm, 0.1 mm। तो यहाँ पे पहले मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि जो हमारा थिम्बल है, इस थिम्बल में बोला गया है कितने निशान है, तो इस थिम्बल में बोले गए हैं आपके कितने निशान है, टोटल 25 मार्क हैं, ठीक है। अर्थात थिम्बल डिवीजन की संख्या कितनी है यहाँ से 25 है। अब आपका जो स्लीव है, इस स्लीव के अंदर जो आपका स्पिंडल है, इस स्पिंडल में जब हम लोग थिम्बल को दो पूर्ण चक्कर घुमाते हैं, अर्थात एक बार पूरे 25 घुमा लिए, दूसरी बार पूरे 25 घुमा लिए, तब वो कितना आगे बढ़ रहा है, दो चक्कर घुमाने पर वो एक एम एम आगे बढ़ रहा है, अर्थात दो थ्रेडों को क्रॉस कर रहा है। तो एक मिलीमीटर आगे बढ़ने का मतलब होता है कि इसकी पिच कितनी हो जाएगी, इसकी पिच हो जाएगी जीरो पॉइंट फाइव। पिच कितनी हो जाएगी इसकी? जीरो पॉइंट फाइव इसकी पिच हो जाएगी। आप जानते हैं कि जो माइक्रोमीटर का जो अल्पतमांक होता है, अर्थात जो लीस्ट काउंट होती है वो क्या होती है? पिच अपॉन थिम्बल डिवीजन। आपकी पिच कितनी है? पॉइंट फाइव एम एम है, जबकि आपके थिम्बल डिवीजन कितने हैं? पच्चीस हैं। तो जब आप पॉइंट फाइव में पच्चीस का जब आप भाग देंगे तो आंसर निकल कर कितना आ जाएगा? Zero point zero two M M. यहाँ से हमारा आंसर निकल कर आ जाएगा। काफी सारे लोग इसमें डाउट थे, तो ये काफी सारे लोगों का ये कहना था कि इसमें zero point zero one M M होना चाहिए, चूंकि माइक्रोमीटर की जो लीस्ट काउंट होती है वो zero point zero one M M होती है। तो आपके जो स्टैंडर्ड हो, स्टैंडर्ड जो माइक्रोमीटर होता है उसकी लीस्ट काउंट zero point zero one M M होती है। परंतु क्वेश्चन को कई बार घुमा फिरा कर आपसे पूछा जा सकता है, ये जांचा जाता है कि आपकी बौद्धिक क्षमता कितनी है, आप कितना हद तक किसी भी बेसिक, किसी भी बेस को आप पकड़ के रखे हुए हो। तो यहाँ से जो है आपका ये क्लियर होना चाहिए कि आपको सब उसके बारे में बेसिक नॉलेज होना चाहिए। बेसिक नॉलेज के लिए आपको अगले वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा मैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन है एडजस्टेबल स्पैनर का मूवेबल जॉ को निम्न के निम्न में से किस माध्यम द्वारा मूव किया जाता है? The adjustable spanner's movable jaw is moved by which of the following mediums? Rake, by rake and pinion, by worm screw, by handle, all of these. तो यहां से मैं आपको सबसे पहले एडजस्टेबल स्पैनर को, तो ये आप जो देख रहे हैं ये आपका एक एडजस्टेबल स्पैनर है, और एडजस्टेबल स्पैनर में इसको टाइट करने के लिए, खोलने के लिए, लूज करने के लिए, किसी भी काम के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? ये जो आप देख रहे हैं इसको हम लोग वर्म स्क्रू बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? वर्म स्क्रू। तो ये वर्म स्क्रू और यहाँ पे एक रेक कटे हुए हैं, ये जो हिस्सा होता है एडजस्टेबल वाला हिस्सा, यहाँ पे रेक कटे हुए होते हैं। तो ये वर्म स्क्रू के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, एडजस्टेबल स्पैनर के मूव को हम लोग क्या करते हैं, अप एंड डाउन मूव करते हैं। तो यहाँ से हमारा, हमारा आंसर यहाँ से क्लियर हो जाता है कि जो वर्म स्क्रू होता है, वर्म स्क्रू के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, एडजस्टेबल स्पैनर का मूवेबल जॉ को मूव करते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है अगला, निम्नलिखित में से क्या पेडेस्टल ग्राइंडिंग मशीन टूल पर टूल के ग्राइंडिंग के विषय में सत्य है? सत्य कथन पूछा गया है। Which of the following is true grinding of tools a pedestal grinding machine. तो यहाँ पे ऑप्शंस दिया हुआ है, हमेशा ग्राइंडिंग व्हील के सामने खड़े होकर ग्राइंडिंग करनी चाहिए। तो इसको पहले मैं क्लियर कर देता हूँ। ये जो हमारा ग्राइंडिंग व्हील है, अगर आप ग्राइंडिंग व्हील के सामने खड़े होकर ग्राइंडिंग करते हैं तो इस दौरान जो एब्रेसिव निकलेंगे वो आपको सीधे सीधे चोटिल कर सकते हैं, आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो कभी भी पेडेस्टल ग्राइंडर पर ऑफ हैंड ग्राइंडिंग करते समय ग्राइंडिंग व्हील के फील के सामने खड़े नहीं होना चाहिए, हमेशा ग्राइंडिंग व्हील के थोड़ा सा साइड में खड़े होना चाहिए। तो ये हमारा आंसर यहाँ से अगर सत्य पूछा जाए तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। अगला हमारा बोला गया है व्हील फेस के एक ही स्थान पे ग्राइंडिंग करनी चाहिए, grinding should be done in one place of wheel face. ये हमारा ग्राइंडिंग व्हील है, अगर इसके केवल एक स्थान पे हम लोग ग्राइंडिंग करेंगे तो जानते हैं क्या होगा, एक स्थान पे ग्राइंडिंग करने से ये धीरे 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 क्या होता जाएगा, ऐसा दबता जाएगा, अर्थात ये एक प्रकार का ग्रूव बनाने का जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रूविंग। ये एक दोष है ग्राइंडिंग व्हील का, <clears throat> इसे हम लोग बोलते हैं ग्रूविंग।
यदि आप केवल सेंटर बस में ग्राइंडिंग करते जाएंगे तो ये गड्ढा अंदर की ओर होता जाएगा, जिससे हम लोग एक ग्रूविंग प्राप्त हो जाएगा। तो कभी भी ग्राइंडिंग व्हील के पूरे फेस पे हम लोग को क्या करना चाहिए, ग्राइंडिंग करना चाहिए। तो हमारा यहाँ से ये भी आंसर क्या हो जाता है, असत्य कथन हो जाता है। अगला पूछा गया है <clears throat> व्हील को साइड की तरफ से प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो कभी भी जब आप ग्राइंडिंग करते हैं तो ग्राइंडिंग करने के दौरान जो भी टूल आप ग्राइंड करना चाहते हैं, अगर आप इसके साइड से अगर आप टूल को ग्राइंड करते हैं तो ये सर्वथा गलत है। इसके करने से ग्राइंडिंग व्हील साइड की तरफ से पतला होता जाएगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि ग्राइंडिंग व्हील टूट जाएगा। तो इससे बचने के लिए हमेशा ग्राइंडिंग व्हील के फेस पर ही आपको क्या करना चाहिए, ग्राइंडिंग करना चाहिए। तो यहाँ से आपका जो आंसर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको देख रहे हैं कि आपके ये तीनों कथन क्या हो रहे हैं, असत्य कहला रहे हैं। तो यहाँ से हमारा क्या जाएंगे, उपरोक्त, उपरोक्त क्या हो जाएंगे आपके। तो यहाँ से थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है, थोड़ा सा आपको यहाँ पे ये कॉन्सेंट्रेट करना है कि यहाँ पे आपका लिखा हुआ है ऑप्शन तीसरे में कि व्हील को साइड की तरफ से प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो यही आंसर है हमारा, मतलब ये सत्य कथन है हमारा कि व्हील के साइड से कभी भी हम लोग प्रयोग नहीं करना चाहिए, हमेशा ग्राइंडिंग व्हील के फेस को क्या करना चाहिए, प्रयोग करना चाहिए। तो यहाँ से हमारा आंसर निकल करके आ जाता है, आंसर हमारा हो जाएगा सी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, सरफेस ग्राइंडिंग के दौरान फिनिश कट के लिए काट की गहराई साधारणतः रखी जाती है। During surface grinding the depth of cut is usually maintained for the finish cut. Option है 1 से 10 माइक्रोन, 5 से 10 माइक्रोन, 0.5 से 5 माइक्रोन और 20 से 30 माइक्रोन। तो जब आप सरफेस ग्राइंडर का प्रयोग करते हैं, सरफेस ग्राइंडर एक प्रकार का आपका प्रिसीजन ग्राइंडर कहलाता है। इसके लिए जो आपका फिनिश कट होता है, फिनिश कट के लिए हमेशा कट की गहराई कम रखना चाहिए। तो ये जो गहराई होती है वो होती है 5 से 10 माइक्रोन। आंसर हो जाएगा हमारा बी, 5 से 10 माइक्रोन हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से आंसर निकल कर आ जाता है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ, किसी खांच की चौड़ाई 0.5 mm की शुद्धता में चेक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। Use to check the width of slot to 0.5 mm accuracy. Option है jenny caliper, outside caliper, inside caliper या फिर डिवाइडिंग डिवाइडर। तो यहाँ पे देखेंगे कि हम लोग कोई स्लॉट है, एग्जाम्पल ये हमारी कोई स्लॉट है और इस स्लॉट को हमको 0.5 mm की शुद्धता में चेक करना है। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि यहाँ पे जो आपके दिए हुए हैं ये चारों, ये चारों आपके, अ, 0.5 mm की इनकी क्या होती है, लीस्ट काउंट होती है, परिशुद्धता होती है। अब आप देखेंगे कि किसी खांचे की चौड़ाई <clears throat> किसी खांचे की चौड़ाई का मतलब होता है किसी इनसाइड वाले कॉर्नर को चेक करना है। तो इसके लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, इनसाइड कैलिपर का प्रयोग करेंगे। यहाँ से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, इनसाइड कैलिपर। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, हॉनिंग अलाउंस रखा जाता है। Honing allowance is maintained 0.01 mm से 0.02 mm, 0.02 mm से 0.03 mm, 0.001 mm से 0.002 mm या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो हॉनिंग अलाउंस होता है, हॉनिंग करने से पूर्व जो धातु छोड़ी जाती है वो होती है 0.01 mm से 0.02 mm। और जो हमारा लेपिंग अलाउंस होता है वो होता है 0.005 से 0.01 mm के आसपास हमारा लेपिंग अलाउंस होता है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रिसीजन ग्राइंडर्स का प्रयोग खालिस्तान टॉलरेंस को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। Precision grinders are used to achieve Blank tolerance. Option है zero point zero one zero M M, zero point zero zero one M M, zero point zero two zero M M, zero point zero zero two M M. तो प्रिसीजन ग्राइंडर के लिए जो हम लोग टॉलरेंस प्राप्त करने के लिए जिसका प्रयोग करते हैं वो हो जाता है ऑप्शन ए zero point zero one zero M M. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कटर को, अ, कटर को कटर स्पिंडल के सेंटर में रखने के लिए किस स्टब आर्बर में सेंट्रलाइजेशन स्पाइगॉट का प्रयोग किया जाता है। In which stub arbor is the centralizing spigot used to place the cutter in the center of the cutter spindle. Option है type A, type B, type C या फिर ऑल ऑफ एबव। तो यहाँ पर हम लोग प्रयोग करते हैं टाइप बी प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? टाइप बी का प्रयोग करते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पाइप <clears throat> वाइस के दोनों जा बने होते हैं। Are both jaw made of pipe vice zero पैंतालीस डिग्री के कोण में, साठ डिग्री के कोण में, नब्बे डिग्री के कोण में, उपरोक्त सभी। आपके पाइप वाइस मैं आपके सामने यहाँ पे बना देता हूँ। इस टाइप से आपकी पाइप वाइस होती है। ये आपके पाइप वाइस के जबड़े होते हैं। ये पूरी कवर होती है, इस तरह से आपकी पूरी कवर होती है। ये आपके जबड़े हैं, ये भी आपका जबड़ा है और यहाँ से आपका एक स्पिंडल मूव होता है आगे की ओर। ये आपका कंप्लीट पाइप वाइस हो जाती है। पाइप बाई पाइप वाइस मुख्य रूप से आपकी कास्ट आयरन या फिर कास्ट स्टील की बनाई जाती है। तो आपको जबड़े बनाने से ही आपको स्पष्ट हो रहा था ये कितने डिग्री आ रहा है, ये नब्बे डिग्री आ रहा है। तो कितने डिग्री कोण पे होते हैं? नब्बे डिग्री के कोण पे। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया था कि जब हम लोग पाइप वाइस से किसी पाइप को पकड़ते हैं तो पाइप को पकड़ने के दौरान पाइप वाइस कितने स्थानों पर या कितने बिंदुओं पर किसी पाइप को होल्ड करता है? तो चार स्थानों पर क्या करता है? पाइप को होल्ड करता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है सेंटर पंच निम्नलिखित पदार्थ का बना होता है। Centre punch is made up of which of the following materials. Option है brass, cast iron, mild steel या फिर हाई कार्बन स्टील। अगर किसी भी पंच की बात की जाए तो हमेशा वो किसके बनाए जाते हैं? हाई कार्बन स्टील के बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है ब्रोचिंग के द्वारा एक बार में धातु काटी जाती है। तो जो हमारा ब्रोचिंग टूल होता है, इस टाइप से आपका ब्रोचिंग टूल होता है और ब्रोचिंग टूल के माध्यम से, ब्रोचिंग टूल एक ऐसा माध्यम है जिसके माध्यम से केवल एक बार में रफिंग के साथ साथ फिनिशिंग प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। तो ये लगभग एक बार में छह एम एम की धातु को क्या करता है? हटा देता है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है T slot cutter, Woodruff cutter, dovetail cutter, end mill cutter को बांधकर मिलिंग संक्रियाओं को पूरा करने के लिए किस मिलिंग अटैचमेंट का प्रयोग किया जाता है? In which milling attachments are used to complete milling operations by holding T-slots, cutters, Woodruff cutters, dovetail cutters and end mill cutters. Slotting attachment, dividing head attachment, planing attachment या फिर वर्टिकल मिलिंग अटैचमेंट। तो यहाँ से हमारा आंसर जो निकल कर आ जाता है हमारा यहाँ, तो यहाँ से यहाँ से हमारा आंसर क्लियर हो जाता है वर्टिकल मिलिंग अटैचमेंट। आंसर हो जाएगा यहाँ से हमारा डी, वर्टिकल मिलिंग अटैचमेंट। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन है हमारा जॉब के इनसाइड कॉर्नर की फिनिशिंग की जाती है। The inside corner of the job is finished square notch tool द्वारा, क्रैंक्ड टूल द्वारा, ग्राउंड नोच टूल द्वारा या फिर कॉर्नरिंग टूल द्वारा। तो जो जॉब का इनसाइड कॉर्नर होता है, जैसे जॉब का ये इनसाइड कॉर्नर है, इसकी फिनिशिंग के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, कॉर्नरिंग टूल का प्रयोग करेंगे। चलिए, तो ये आज का आपका ये चैप्टर, आज का जो <clears throat> paper था आपका, यहाँ पे आपका कंप्लीट सॉल्यूशन होता है। अगर आप, अगर आपको ये पेपर अच्छा लगा, अगर आपको ये पेपर का सॉल्यूशन अच्छा लगा, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल था, तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको आने वाले और भी सॉल्यूशन आपको प्राप्त हो जाए। साथ ही वीडियो को अगर आप शेयर कर सकते हैं तो आप वीडियो को शेयर भी करें, क्योंकि और भी लोगों को, और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। साथ में <clears throat> आपसे सिर्फ इतना कहना चाहेंगे कि सक्सेस जोन के साथ आप विश्वास रखें, बिलीव रखें, सक्सेस जोन के साथ आप जरूर सक्सेस होंगे। साथ ही नमस्कार दोस्तों।